ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 29 प्राचीन कलाकृतियाँ वापस लौटाईं। प्रधानमंत्री ने कलाकृतियों का अवलोकन किया। छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज भाजपा सदस्यों ने राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर काफी हंगामा किया। स्थगन प्रस्ताव लाकर चर्चा कराए जाने की मांग की। राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक एक सौ इक्यासी करोड़ 24 लाख से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। और एनटीपीसी के कोरबा संयंत्र ने वित्तीय वर्ष समाप्त होने से पहले ही हासिल किया उत्पादन लक्ष्य। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ शुभ्रा भट्टाचार्य। अब समाचार विस्तार से। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को उसकी 29 प्राचीन कलाकृतियाँ वापस लौटा दी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में इन कलाकृतियों का अवलोकन किया। इन कलाकृतियों को छह श्रेणियों में रखा गया है। इनमें शिव और उनके भक्त, शक्ति की आराधना करने वाले भक्त, भगवान विष्णु और उनके विभिन्न रूप, जैन धर्म से संबंधित मूर्तियाँ और सजावटी वस्तुएँ शामिल हैं। ये प्राचीन वस्तुएँ नौवीं और दसवीं शताब्दी की हैं और इनका संबंध राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल से है। छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज भाजपा सदस्यों ने राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर काफी हंगामा किया। इसके अलावा रायपुर केंद्रीय एक्सप्रेसवे में अनियमितता और अधिकारियों के निलंबन का मामला भी सदन में उठा। भाजपा विधायक शिवरतन शर्मा ने ये मुद्दा उठाया। उन्होंने मंत्री से पूछा कि अनियमितता के चलते प्रतिनियुक्ति पर आए छह अधिकारियों को निलंबित किया गया। शिवरतन शर्मा ने कहा कि ये 600 करोड़ रुपए की सड़क का मामला है। जो दो अधिकारी बहाल किए गए हैं, क्या वो दोषमुक्त करार दे दिए गए हैं? क्या पीडब्ल्यूडी ने इसे लेकर क्लियरेंस दे दिया है? इसके जवाब में पीडब्ल्यूडी मंत्री ताम्रध्वज साहू ने बताया कि निलंबित मूल विभागों ने किया था। मंत्री साहू ने कहा कि जो गड़बड़ी हुई थी उसे लेकर हम ठेकेदार से काम करा रहे हैं, कहीं किसी को बख्शा नहीं जा रहा। जाँच भी चल रही है और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई भी हो रही है।
विधानसभा में शून्यकाल के दौरान भाजपा सदस्यों ने प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर स्थगन की सूचना दी। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने कहा कि कानून व्यवस्था की स्थिति खराब है, नशे का कारोबार चल रहा है, इस पर चर्चा हो तो सारे तथ्य आ जाएँगे। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत के स्थगन प्रस्ताव की सूचना को अग्राह्य करने पर बीजेपी विधायकों ने नारेबाजी करते हुए हंगामा मचाया, जिस पर सदन की कार्यवाही पांच मिनट के लिए स्थगित की गई। भाजपा विधायक शिवरतन शर्मा ने स्थगन की सूचना देते हुए कहा कि महासमुंद में एएसआई विकास शर्मा की हत्या हो गई। राज्यसभा सांसद रामविचार नेताम के अंबिकापुर के घर पर चोरी हो गई। अजय चंद्राकर ने कहा कि पुलिस को सुरक्षाकर्मी उपलब्ध कराया जाए और जनता को भगवान भरोसे छोड़ दिया जाए, स्थिति ऐसी ही लग रही है। बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि होली के दिन सेरीखेड़ी में एक परिवारों को नोटिस दिया गया। ये अपनी छत बचाने रायपुर पैदल चल पड़े, इस उम्मीद में कि सीएम और कलेक्टर को ज्ञापन देंगे, लेकिन बदले में उन्हें लाठियां मिली। बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए विधायक शिवरतन शर्मा ने कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति समाप्त हो गई है।
18 फरवरी को महासमुंद में विकास शर्मा एसआई की हत्या होती है। अंबिकापुर में राज्यसभा सांसद रामविचार नेताम जी के यहाँ चोरी होती है। जांजगीर चांपा में चाकूबाजी की घटना होती है। रायपुर में एक तीन वर्षीय मासूम का अपहरण होता है। पूरा प्रदेश अपराध का गढ़ बन चुका है और पुलिस अपराधियों को रोकने के बजाय जो नशे के व्यापार में लगे हुए हैं उनको संरक्षण देने में लगी हुई है।
छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने प्रदेश में विद्युत वितरण कंपनी की ओर से की जा रही 3000 लाइनमैन की भर्ती के विज्ञापन को निरस्त कर दिया है। हाईकोर्ट के जस्टिस पी सैम कोशी ने माना है कि उम्मीदवारों को बोनस अंक देने में भेदभाव किया जा रहा है, इसलिए उन्होंने विज्ञापन को निरस्त कर नए सिरे से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया है। इस आदेश के बाद अब विद्युत वितरण कंपनी को फिर से भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करना होगा। हाईकोर्ट ने यह फैसला इस संबंध में दायर याचिका की सुनवाई करते हुए सुनाया है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ राज्य पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ने लाइनमैन के 3000 पदों पर सीधी भर्ती के लिए 12 अगस्त को विज्ञापन जारी किया था। इसमें करीब एक लाख छत्तीस हजार बेरोजगार युवाओं ने आवेदन किया था। चयन का आधार दसवीं की बोर्ड परीक्षा में प्राप्त अंक और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में कार्य अनुभव के बोनस अंक को बनाया गया था। भर्ती मेरिट लिस्ट के आधार पर की जानी थी। रायपुर के याचिकाकर्ता बेखराम साहू ने भर्ती प्रक्रिया को चुनौती देते हुए हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया कि विद्युत वितरण कंपनी ने भर्ती में संविदा कर्मियों को प्राथमिकता देने के साथ ही उनकी नियुक्ति की तैयारी कर ली है। इसी हिसाब से अनुभव अंक वाले को प्राथमिकता दी जा रही है, जो संवैधानिक नहीं है। याचिकाकर्ता ने भर्ती प्रक्रिया को निरस्त करने की मांग की थी।
राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक एक सौ इक्यासी करोड़ 24 लाख से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। कल एक हजार पाँच सौ उनचास और लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई, जबकि दो हजार छह सौ बावन लोग स्वस्थ हुए हैं। देश में स्वस्थ होने की दर बढ़कर अंठानवे दशमलव सात चार प्रतिशत हो गई है। अब तक चार करोड़ चौबीस लाख से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। इस समय केवल पच्चीस हजार एक सौ छह मरीजों का इलाज चल रहा है। इधर छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण की दर में लगातार कमी आ रही है। राज्य में कल 22 जिलों में कोरोना के कोई भी नए मामले सामने नहीं आए। वहीं कल केवल 10 नए मरीजों की पहचान हुई है। राज्य में इस समय कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या घटकर 141 हो गई है। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी के कोरबा संयंत्र ने वित्तीय वर्ष खत्म होने के 12 दिन पहले ही विद्युत उत्पादन का लक्ष्य पूरा करने का कीर्तिमान बनाया है। सर्वाधिक बिजली उत्पादन कर एनटीपीसी कोरबा संयंत्र जहां पूरे देश में दूसरे स्थान पर है, वहीं देश भर के एनटीपीसी संयंत्रों में कोरबा संयंत्र का स्थान पहला है। एनटीपीसी के कार्यकारी निदेशक विश्वरूप बसु ने बताया कि मौजूदा वक्त में एक यूनिट को ओवर ऑयलिंग के लिए बंद रखा गया है। बावजूद संयंत्र ने ये लक्ष्य आसानी से पूरा कर लिया। साथ ही उन्होंने आगामी 31 मार्च तक तिरानवे दशमलव पाँच प्रतिशत पीएफएफ के साथ विद्युत उत्पादन का रिकॉर्ड बनाने की उम्मीद भी जताई।
मेरा टारगेट जो था थर्टी फर्स्ट मार्च तक था twenty thousand five hundred six million unit का at the rate of 90.03 percent PLF. हम लोग 12 दिन पहले मतलब 19 तारीख का डाटा देखेंगे तो 19 तारीख का आंकड़ा है 20,554.7 मिलियन यूनिट हम ऑलरेडी जनरेट कर चुके हैं at the rate of 93.31 percent. मेरा एक यूनिट अभी ओवरऑलिंग में है जो 23 तारीख को आने वाला है। 23 तारीख को आ जाने के बाद हमारा पूरा उम्मीद है इस वित्तीय वर्ष का अंत तक अराउंड 93.5 परसेंट पीएलएफ में हम जनरेट कर पाएंगे।
डीडी न्यूज से चर्चा करते हुए श्री बसु ने बताया कि 2600 मेगावाट बिजली उत्पादन करने वाला एनटीपीसी कोरबा का संयंत्र 40 साल पुराना है। इसके बावजूद आज भी देश में सबसे सस्ती बिजली बनाने के साथ ही सर्वाधिक बिजली उत्पादन का रिकॉर्ड कोरबा संयंत्र के नाम दर्ज है। साथ ही उन्होंने बताया कि संयंत्र में मौजूदा वक्त में कोयले की ऐसी कोई कमी नहीं है जिससे गर्मी के दिनों में बिजली संकट की स्थिति निर्मित हो। गौरतलब है कि एनटीपीसी कोरबा के संयंत्र ने वित्तीय वर्ष खत्म होने से पहले ही विद्युत उत्पादन की दिशा में जो कीर्तिमान बनाया है, इससे एनटीपीसी प्रबंधन के साथ ही कर्मचारी और अधिकारियों में खुशी का माहौल है।
जांजगीर चांपा के बलौदा ब्लॉक के जाटा गाँव में कई महिला समूहों द्वारा सामूहिक खेती की जा रही है। इससे उनकी आय बढ़ी है। महिलाओं ने उद्यानिकी क्षेत्र में नया प्रयोग किया है और वे सफल भी हो रही हैं। जाटा गाँव के राधा कृष्ण स्व सहायता समूह की 10 महिलाओं के द्वारा अभी दो एकड़ में टमाटर और बैगन की खेती की गई है और अब उन्होंने तीन एकड़ में टमाटर की फसल लगाई है। महिलाओं का कहना है कि 10 साल पहले घर में छोटे स्तर पर उन्होंने उद्यानिकी खेती की शुरुआत की थी, फिर उन्होंने बड़े स्तर पर सामूहिक खेती करने की योजना बनाई। समूह बनाकर उन्होंने टमाटर, बैगन, मिर्ची समेत दूसरी फसल लेनी शुरू की। इसमें उन्हें सफलता मिल रही है।
अभी अच्छा मिलत हे और खुद भी कमाथन और घर से भी सहयोग मिलत हे। सब समूह से भी मिलत हे सहयोग। सब मिलजुल के काम करत हन अच्छा है फसल भी अच्छा है।
पहली मन घरेच में तक सीमित रही से अब एक दस के ग्रुप बना के एक समूह गठन करे हमारे सक्रिय महिला के द्वारा। और ये एकर जो कार्य करत रहिस पहले से तब खेती करत रहिस थोड़ा बहुत ओला आगे बढ़ाए पर हमन बैंक से लोन दिला हन साथ में हमन के अनुदान राशि भरे हन आए नहीं है अभी। हाँ हाँ पंद्रह हज़ार सरकार द्वारा जो अनुदान राशि ओला भी दिला हन ताकि ये अपन आ, काम ला आगे और बढ़ा सके।
अपन समूह में एकत्र होके बात ल रखिन ओकर बाद ये अपन टमाटर के खेती करिन हमन सहयोग करें। अब आज हमन देखत हन तो अच्छा फायदा लेथे ओमन अपन टमाटर खेती। और टमाटर के खेती में मेहनत है लेकिन फायदा भी अच्छी तरह से हो जाथे मतलब। हमन ला लगत है कि मतलब तो अभी फिलहाल दो एकड़ में खेती करे हैं मगर एमन चार एकड़ पाँच एकड़ में भी कर सकत है तो हमन ओला प्रोत्साहन देबो।
इन महिला समूहों को बिहान से जुड़ी महिलाओं ने प्रोत्साहित किया और सहयोग भी दिया। स्व सहायता समूह की इन महिलाओं का ये प्रयास रंग ला रहा है और आमदनी बढ़ने से उनमें उत्साह का माहौल है। इससे अन्य महिलाओं को प्रेरणा भी मिल रही है। प्रदेश में एक बार फिर मौसम में बदलाव के आसार बढ़ गए हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार इस समय विदर्भ और आसपास के इलाकों में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। इसके चलते तेलंगाना, विदर्भ और छत्तीसगढ़ के अलग अलग हिस्सों में हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके असर से कोंडागांव और उसके आसपास के इलाकों में पिछले दो दिनों से रुक रुक कर बारिश हो रही है। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है। रायपुर में भी आज सुबह बदली छाई रही। गौरतलब है कि बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्व और उससे सटे दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बना दबाव का क्षेत्र अब उत्तर और उत्तर पूर्व की ओर तथा अंडमान से आगे और निकोबार द्वीप समूह की ओर बढ़ रहा है। अगले 12 घंटे में तीव्र होकर आज शाम तक इसके चक्रवाती तूफान में बदल जाने की आशंका है। उसके बाद ये कल उत्तर पूर्व में बांग्लादेश और उत्तरी म्यांमार तक पहुँच सकता है। इसके असर के कारण कल पोर्ट ब्लेयर में घने बादल छाए रहे और बारिश भी हुई। चक्रवाती तूफान की आशंका को देखते हुए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में एहतियातन पर्यटन संबंधी गतिविधियाँ कल तक के लिए स्थगित कर दी गई हैं। सभी स्कूल आज बंद कर दिए गए। इसके अतिरिक्त जलयान सेवाएँ भी रद्द कर दी गई हैं।
दूरदर्शन केंद्र रायपुर से प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। हमारे YouTube channel Chhattisgarh DD news पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहेगा। यूट्यूब चैनल का लिंक और क्यूआर कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपने एंड्रॉयड फोन से क्यूआर कोड स्कैन कर आप छत्तीसगढ़ डीडी न्यूज लिंक पर जा सकते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ डीडी न्यूज फेसबुक और ट्विटर पर भी उपलब्ध है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 29 प्राचीन कलाकृतियां वापस लौटाईं। प्रधानमंत्री ने कलाकृतियों का अवलोकन किया। छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज भाजपा सदस्यों ने राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर काफी हंगामा किया। स्थगन प्रस्ताव लाकर चर्चा कराए जाने की मांग की। राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक एक सौ इक्यासी करोड़ 24 लाख से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। और एनटीपीसी के कोरबा संयंत्र ने वित्तीय वर्ष समाप्त होने से पहले ही हासिल किया उत्पादन लक्ष्य। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।